नगर निगम शिमला के चुनाव के लिए आज वोट डाले जा रहे हैं। मतदान सुबह आठ बजे आरंभ हो गया है, जो सायं चार बजे तक चलेगा। मतदान को लेकर आरंभ में ही लोगों में काफी जोश नजर आ रहा है और मतदाता कतारों में खड़े होकर वोट डालने का इंतजार कर रहे हैं। उम्मीद है कि जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा और मौसम में सुधार होगा, वैसे वैसे मतदान की गति में भी तेजी आएगी। शहर के संजौली क्षेत्र में मतदान को लेकर आइए देखते हैं हमारे संवाददाता योगराज शर्मा की ये रिपोर्ट।
120 मतदाता इस चुनाव में मत का प्रयोग कर रहे हैं। मैं इस वक्त शिमला के खलीनी पोलिंग स्टेशन में हूं। आपको मैं तस्वीरें दिखा देता हूं किस तरह से सुबह से ही लोग जो हैं वो मतदान केंद्र पहुंचने शुरू हो गए हैं और लंबी कतारें आपको यहां पर नजर आएगी। ज़्यादातर लोग इसमें वो लोग हैं जो ड्यूटीज़ के लिए जो है जिन्होंने पहुंचना है, दस बजे के आसपास ड्यूटी होती है, इसलिए सुबह सुबह पहुंचे। हालांकि मौसम खराब है, बावजूद इसके आप देख सकते हैं किस तरह का उत्साह जो है नगर निगम चुनाव को लेकर मतदाताओं में है और लंबी कतारें आपको यहाँ पर नजर आएगी। कुल एक सौ दो प्रत्याशी जो है चुनाव मैदान में है जिनके भाग्य का फैसला होना है और चौंतीस वार्ड पर ये मतदान प्रक्रिया शुरू हुई है और चार बजे तक शाम तक ये प्रक्रिया चलेगी। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू अभी जो है वो छोटा शिमला में बारह बजे के आसपास जो है वो मतदान करेंगे और आनंद शर्मा भी आज जो है शिमला मतदान के लिए पहुंचे हैं। कलस्टन में उनका वोट है। तो कुल मिलाकर उत्साह काफी ज्यादा लोगों में है क्योंकि मौसम पिछले दिनों से खराब चल रहा है। बावजूद इसके आप देख सकते हैं लंबी कतारें यहाँ पर हैं और उत्साह लोगों में काफी है शिमला नगर निगम के चुनाव को लेकर। दोनों ही दल जो है वो दावे भी कर रहे हैं कि उनकी जीत होगी। अब आज जो है मतदाता तय करेंगे कि किसको जो है वो एमसी शिमला में चुनकर भेजा जाना है। चार मई को परिणाम आने हैं, दस बजे से काउंटिंग शुरू होगी। चार मई को तय हो जाएगा कि नगर निगम शिमला पर किसका कब्जा होता है। शिमला से DD News के लिए योगराज शर्मा।
इस बार शिमला नगर निगम चुनाव में विभिन्न राजनीतिक दलों व निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में 102 उम्मीदवार अपना भाग्य आजमा रहे हैं। कांग्रेस व भाजपा ने सभी 34 वार्डों पर अपने प्रत्याशी उतारे हैं। इसके अलावा आम आदमी पार्टी 21 और माकपा 5 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। नगर निगम शिमला में मतदान के लिए कुल एक सौ उनचास मतदान केंद्र स्थापित किए गए हैं। इनमें से 10 मतदान केंद्र अति संवेदनशील, 40 संवेदनशील और 99 मतदान केंद्र सामान्य घोषित किए गए हैं। चार वार्डों लोअर ढली, विकासनगर, कंगनाधार और न्यू शिमला के लिए चार सहायक मतदान केंद्र भी बनाए गए हैं। राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से एक सौ तिरपन मतदान दल नियुक्त किए गए हैं, जिनमें लगभग 1000 मतदान कर्मी व सुरक्षा कर्मी शामिल है। नगर निगम शिमला में कुल तिरानवे हजार नौ सौ बीस मतदाता पंजीकृत हैं, जिनमें से उनचास हजार सात सौ उनसठ पुरुष और चालीस हजार एक सौ इकसठ महिला मतदाता शामिल है। विकासनगर वार्ड में सबसे अधिक चार हजार एक सौ इकसठ जबकि मलियाना वार्ड में सबसे कम एक हजार एक सौ छियासठ मतदाता है। राज्य निर्वाचन आयोग ने आज सायं मतदान समाप्त होने तक शिमला नगर निगम की परिधि में शराब व अन्य मादक पदार्थ बेचने पर प्रतिबंध लगाया है।
नगर निगम के लिए पड़े वोटों की गणना 4 मई को होगी और इसके तुरंत बाद चुनाव परिणाम घोषित कर दिए जाएँगे। इसके अलावा पालमपुर नगर निगम की एक सीट और प्रदेश की पंचायती राज संस्थाओं में रिक्त पदों पर भी आज ही मतदान हो रहा है। इस बीच मतदान पूर्व की रात तक सभी दलों के उम्मीदवार और निर्दलीय प्रत्याशी घर घर जाकर मतदाताओं से व्यक्तिगत संपर्क साधते रहे ताकि अपनी अपनी जीत सुनिश्चित की जा सके। नगर पंचायत राजगढ़ के वार्ड नंबर छह में भी आज उपचुनाव हो रहा है। निर्वाचन अधिकारी व एसडीएम राजकुमार ठाकुर ने बताया कि यहां नगर पंचायत के एक पद के लिए तीन उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। इस सीट के लिए मतों की गिनती आज सायं पाँच बजे आरंभ होगी और इसके तुरंत बाद चुनाव परिणाम घोषित कर दिया जाएगा।